Hello everyone, welcome back to ssc mathon. लाखों में एक टेस्ट सीरीज के math test नंबर 15 है ये RRB group D 2509/2018 के Shift -1 का क्वेश्चन है। चलिए देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। Pipe A can empty a full tank in 5.6 hours while pipe B can fill the same empty tank in 7 hours. When the tank is full, pipe A and B are opened one after the other for an hour each. Then how much time will it take to empty the tank? देखो पाइप ए कितना घंटे में फिलअप खाली करता है फुल टैंक को 5.6, while pipe B can fill the same empty tank in 7 hour। ठीक है, तो देखो सर ए कितना घंटे में खाली करता है माइनस फाइव पॉइंट सिक्स आवर। अब सर आपको लग रहा होगा कि माइनस नहीं होगा, सर ये माइनस याद रखने के लिए कि एम्प्टी करता है। ठीक है, बी क्या करता है प्लस ऑफ सेवन आवर में, तो इन दोनों का एलसीएम कितना होता है सर 56 कर लेते हैं। तो टोटल टैंक कैपेसिटी टीटीसी बराबर 56 यूनिट, मतलब 5.6 आवर में अगर 56 यूनिट खाली करता है तो एक घंटे में कितना खाली कर रहा है सर 10 यूनिट। 7 आवर में अगर भर रहा है 56 यूनिट तो एक घंटे में कितना भर रहा है सर सात आठ छप्पन, एट यूनिट। ठीक है, तो यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अब सोचो एक चीज़ कि पहले ए को खोला गया फिर बी को खोला गया, तो दोनों ने मिलकर जब खोलेंगे तो कितना यूनिट खाली हो रहा है 2 यूनिट खाली हो रहा है। ठीक है, अब 1 आवर ईच, मतलब ये एक घंटा करेगा ये एक घंटे करेगा, ऐसा करते करते 2 घंटे करके फिलअप होगा, 2 घंटे करके खाली करेगा। अब सर लास्ट वाला जो 10 यूनिट है खाली जब करेगा लास्ट वाला 10 यूनिट, उसके बाद थोड़ी ना हम लोग भरने जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे एम्प्टी द टैंक बोला गया, तो इसीलिए 56 से 10 यूनिट हटाओ तो 46। दो घंटे में दो घंटे में 2 यूनिट खाली होता है, 46 यूनिट खाली होगा कितना घंटे में सर 46 घंटे में। उसके बाद, उसके बाद एक ही घंटे में या फिर 5.6 एक घंटे में कितना खाली होता है 10 यूनिट, और एक ही घंटे में 10 यूनिट खाली हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 56 यूनिट। अब 46 आवर यहाँ पे लगा था, फिर एक घंटा लगा, तो 47 our is the correct answer. ठीक है सर, आशा करते हैं आपको समझ में आ गया। Option number 4 is the correct answer. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Rukhsana went out of her house to the town with the speed of 6 kilometers per hour, but while coming back through the same route, she, her speed was 5 kilometers per hour. She took 16 and a half in coming and going. How far does Rukhsana live from the town? अब सर देखो एक डिस्टेंस हम लोग पकड़ लेते हैं डी डिस्टेंस, तो डी डिस्टेंस जाता है 6 किलोमीटर प्रति घंटे के औसत से कितना टाइम लग रहा है डिवाइडेड बाई 6। डी डिस्टेंस को रिटर्न आने में 5 किलोमीटर प्रति घंटे के औसत से कितना टाइम लग रहा है D by five equals to C to six सोलह एंड हाफ, मतलब ये ये आवर में ही होगा शायद, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई यूनिट नहीं दिया हुआ है तो हम लोग सोलह एंड हाफ आवर ही पकड़ लेते हैं। तो कितना है सर, तैंतीस बटा दो, ये इतना घंटा लेता है। तो सर क्या ये इक्वेशन सॉल्व कर सकते हैं? हाँ सर सॉल्व कर सकते हैं। छः पाँच तीस, ऊपर आ रहा है ग्यारह डी बराबर तैंतीस बटा दो, तो दो से काटो दो पंद्रह तीस, ग्यारह से काटो ग्यारह तीन तैंतीस, तो डी बराबर कितना हो रहा है सर, पंद्रह तीन पैंतालीस kilometre. Option number three is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A shopkeeper multiplied 6245 with 62 instead of 52. How much more its answer will be than the correct answer? देखो सर 52 से गुना करना था किसको सर, 6245 को, उसके जगह 62 से गुना कर दिया किसको, 6245 को। कितना ज़्यादा हो रहा है सर, माइनस करेंगे 6245 इंटू 62 माइनस 52 मतलब 6245 इंटू 10, तो कितना आ रहा है sir, 62450। Option number 2 is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In a bag there are tokens of red, green and pink colours. The ratio of the red और ग्रीन के रेशियो कितना है sir, five is to eleven, while the ratio of the pink and red token, तो पिंक एंड रेड टोकन कितना sir, seven is to fifteen. What will be the ratio of the green and pink token? देखो सर 15 यहाँ पे रेड है, यहाँ पे 5 रेड है, तो इसको समान करते हैं, 3 से गुना कर देते हैं, तो 15 रेड हो गया, 33 ग्रीन हो गया। अब ratio of the green and pink, तो ग्रीन का 33 और पिंक का 7, तो thirty three is to seven is the correct answer. Option number 3 is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। When two trains traveling in opposite direction at the speed of 40 km per hour and 32 km per hour, the train moving first crosses a person crosses the person sitting in the slow moving train in 15 seconds. Then find the length of the first train. मतलब एक तो दोनों तरफ बोथ साइड से एक आ रहा है 40 किलोमीटर प्रति घंटे का औसत से, दूसरा जा रहा है 32 किलोमीटर प्रति घंटे का औसत से, तो दोनों का दोनों का रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो जाएगा, क्योंकि दोनों अलग अलग तरफ जा रहा है इसलिए रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो जाएगा, जोड़ जाएगा, जुड़ जाएगा। तो 40 प्लस 32 मतलब 72 हो जाएगा इतना किलोमीटर पर आवर। सर लेकिन यहाँ पे सेकंड्स में दिया हुआ है, तो सर इसको मीटर पर सेकंड में चेंज कर लो, तो 72 इंटू पाँच बटा अठारह, ये अठारह कितना में होता है सर, अठारह चार बहत्तर, ठीक है, तो चार पाँच बीस मीटर पर सेकंड इसका स्पीड आ गया रिलेटिव वेलोसिटी। अब सर सोचो कि फास्ट वाला ट्रेन अगर स्लो वाला ट्रेन का कोई व्यक्ति को क्रॉस करता है, मतलब उसका खुद का लेंथ क्रॉस करता है, तो खुद का लेंथ क्रॉस कर रहा है मतलब कितना सेकंड में, 15 सेकंड में, तो 20 मीटर पर सेकंड का औसत से 15 सेकंड में कितना डिस्टेंस जाएगा sir, 300 metre. Option number 2 is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
An object travels 15 meter distance in, in 4 seconds, another 16 meter in 2 seconds. Find the average speed. Average speed क्या होगा sir? Average speed sir total distance upon total time, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस कितना है सर? 15 प्लस 16, तो डिवाइडेड बाय टोटल टाइम 6 सेकंड, तो इकतीस बटा छः, तो छः पाँच तीस दशमलव छः कम छः, छः छः छत्तीस, छत्तीस छः, ऐसा करते करते चलता जाएगा। तो 5.17 is the correct answer. Unit कौन सा हो जाएगा सर? मीटर पर सेकंड, क्योंकि स्पीड दिया हुआ है। ओके सर, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A cycle company sells cycles of two brands the same day to earn a profit of 6,000. If the profit earned by the one brand is 45% of the total profit, then what will be the profit earned by the second brand? अब सर 6000 में से 45% एक वाला ब्रांड से ही इनकम हो गया, तो दूसरा वाला ब्रांड से कितना बचा हुआ रहेगा सर? 100 माइनस 45 मतलब 55%। 55% का मतलब क्या था? डिवाइडेड बाई 100, तो हटाओ हटाओ, तो इधर जीरो हो जा रहा है, छः पाँच तीस कैरी फॉरवर्ड थ्री, छः पाँच तीस तीन तैंतीस, तो तैंतीस सौ रुपये प्रॉफिट दूसरे ब्रांड से आएगा। Option number 1 is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The diagonal of a rhombus are 12 centimeter and 16 centimeter. What will be the area of the figure obtained by joining the midpoints of the rhombus? क्या कर लेंगे सर? रोम्बस का एक काम करता है, रोम्बस का एरिया क्या होता है? Half into D one D two, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है बारह एक और सोलह एक, तो half D one D two half into बारह इंटू सोलह। अब इनका मिड पॉइंट जोड़ दिया जाए तो मिड पॉइंट जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, उसका जो, जो डायगोनल जो रोम्बस मिलेगा उसका एरिया क्या हो जाएगा सर? उसका एरिया हो जाएगा इसका भी आधा, तो इससे क्या होता है दो छः बारह सोलह छः नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो 96 का आधा हो जाएगा, मतलब एरिया कितना हो जाएगा सर? 48 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। Option number 4 is the correct answer. तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A cone with diameter 14 centimeter and height 24 centimeter is to be kept on the top of a cube of 15 centimeter core. Find the surface area of the constructed figure. मतलब क्या दिया हुआ है कि एक चौबीस, अच्छा एक क्यूब दिया हुआ है 15 सेंटीमीटर वाला, एक क्यूब दिया हुआ है 15 सेंटीमीटर, ये क्यूब ही कर लेना, ठीक है। क्यूब दिया हुआ है 15 सेंटीमीटर वाला, ये 15 सेंटीमीटर वाला क्यूब, इसके ऊपर एक डायमीटर ऑफ 14 सेंटीमीटर, मतलब ऐसे इतना बड़ा सा एक कोन रख दिया गया है जिसका हाइट है 24 सेंटीमीटर, स्लैंट नहीं नॉर्मल हाइट दिया हुआ है। तो इसका साइड रेडियस कितना है सर? 7 सेंटीमीटर वाला रेडियस है। Find the surface area of the constructed figure. देखो सर सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, अगर इस क्यूब का हम लोग टोटल सरफेस एरिया, इस क्यूब का अगर हम लोग टोटल सरफेस एरिया निकाल ले तो हमें क्या मिलता है सर? 6 स्क्वायर प्लस इस कोन के इस कोन के स्लैंट मतलब या फिर कर्व सरफेस एरिया क्या मिलता है सर, पाई आर एल निकाल लिए, माइनस क्या हो जाएगा सर, ये तो ढका हुआ है, ये ढका हुआ मतलब इसका बेस का area minus pi R square, ये कर लेंगे तो ख़त्म हो गया, यही तो सरफेस एरिया मांगा है। क्या करना है सर, सिक्स स्क्वायर मतलब सिक्स इंटू पंद्रह square plus pi R L क्या हो जाएगा सर, सर पाई आर एल मतलब बाईस बटा सात, बाईस बटा सात इंटू आर क्या हो जाएगा सर, सर आर रे, रेडियस दिया हुआ है सात दिया हुआ है, और इतना क्या हो जाएगा सर, अगर सर हाइट चौबीस है, ये सात है, तो ये कितना हो जाएगा सर, पच्चीस हो जाएगा। क्यों, चौबीस स्क्वायर कितना होता है सर, चाचा इधर हो रहा है आपका, अच्छा root under twenty four square plus seven square करेंगे तो कितना हो जाएगा सर, पच्चीस स्क्वायर छः सौ पच्चीस होता है, तो ये दोनों का वैल्यू आ जाता है सर सिक्स ट्वेंटी फाइव का रूट, ठीक है, तो इधर पच्चीस आ जाएगा। तो स्लैंट हाइट, क्योंकि ये एक पाइथागोरस ट्रिपलेट है, आपको याद रख लेना पड़ेगा, जितना जल्दी आप याद रख लोगे उतना अच्छा है। तो यहाँ पे निकालना भी नहीं है कि पाँच सौ छिहत्तर से उनचास जोड़ो फिर देखो कितना छः सौ पच्चीस आ रहा है कि नहीं, उतना निकालना भी नहीं है। तो इंटू एल का वैल्यू कितना है सर, हमें पच्चीस आ गया, माइनस पाई कितना है सर, बाईस बटा सात, आर कितना है सर, सात इंटू सात, खत्म कहानी। तो निकालो, सात सात हट गया, तो इधर हो रहा है सात सात हट गया, तो बाईस इंटू सात इधर से निकालो, एक आ रहा है सिक्स इंटू पंद्रह स्क्वायर मतलब दो सौ पच्चीस प्लस बाईस इंटू पच्चीस माइनस सात, तो सात पाँच सात छः के पंद्रह, सॉरी सात और इधर कितना हो रहा है सात तीन सात आठ पंद्रह, तो अठारह आ रहा है, तो बाईस इंटू अठारह, इधर आ रहा है छः इंटू दो सौ पच्चीस मतलब कितना हो रहा है छः दो बारह, छः दो बारह, छः पाँच तीस, जीरो थ्री पाँच, इधर आ रहा है एक, छः दो बारह एकम तेरह, तेरह सौ पचास, ठीक है, प्लस इधर कितना हो रहा है सर बाईस इंटू अठारह, बाईस इंटू अठारह, तो अठारह दो छत्तीस, छत्तीस और छत्तीस कितना हो रहा है छः तीन नौ, थ्री नाइन्टी सिक्स, तो तेरह सौ पचास प्लस थ्री नाइन्टी सिक्स कितना आ जाएगा सर, सर तेरह सौ पचास प्लस थ्री नाइन्टी सिक्स, तो छः नौ छः नौ पाँच चौदह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन तीन छः कम सात, सत्रह सौ छियालीस, तो option number three is the correct answer. Okay sir, क्या आपको समझ में आ गया? देखो सर क्या बोला गया था कि एक कोन को या फिर शंकु को एक क्यूब के ऊपर बिठा दिया गया है, ठीक है, तो इस क्यूब में आप क्यूब का टोटल सरफेस एरिया मांगा गया, find the surface area of the constructed figure, तो जो फिगर बनाया गया उसका सरफेस एरिया मांगा गया। तो हम लोग क्या करते हैं सर, पहले सोच लेते हैं कि ये इस क्यूब का, इस क्यूब का सरफेस एरिया हम लोग निकाल लेंगे, निकाल लिए। फिर इस कोन का स्लैंट सरफेस एरिया, फिर क्राफ्ट सर्फ कार्व्ड सरफेस एरिया निकाल लिए, निकाल लिया। अब एक चीज़ सोचो कि नीचे वाला जो सर ये सरफेस है, ये क्या मैंने हम लोगों ने एक्स्ट्रा कैलकुलेट कर लिया? हाँ सर कैलकुलेट कर लिया। क्यों? क्योंकि तो ये ढका हुआ है, कोन के हिसाब के, सॉरी क्यूब के जब हिसाब कर रहे थे तब तो वो जुड़ गया, तो उसको घटा देते हैं, इसीलिए इसको घटाया था। क्या आप समझ में आया? ओके सर, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
The average salary of a of male staff in the firm is 5200 and that of female staff 4200. The average salary of all the staff is 5000. What is the percentage of the male employee in the firm? देखो सर बावन हज़ार बावन सौ होता है मेल का, यहाँ पे मेल का, फीमेल का सैलरी है बयालीस सौ। तो इन दोनों में से क्या हुआ सर, मिक्सचर एलिगेशन करके पाँच हज़ार मिल गया हमें। तो सर रेशियो कितना है सर, ये दो सौ है और इसका रेशियो कितना है, ये आठ सौ है। रेशियो कितना है सर, फोर इस टू वन। तो मेल एम्प्लॉय का परसेंटेज कितना है सर, चार है, किस में, पाँच में, कितना प्रतिशत इंटू सौ, तो पाँच दो दस बीस चार अस्सी प्रतिशत मेल एम्प्लॉय है। Option number one is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ क्या दिया हुआ है। Find the value of 22 minus twenty three minus twenty four, ऐसा करके करके चल रहा है। ये जो लाइन है सर, ये लाइन क्या होता है सर, इसे कहते हैं V B O D M A sequence में से विनक्यूलम, मतलब वी बराबर विनक्यूलम, मतलब बार भी कहा जाता है। बार का मतलब होता है एक्स बार का मतलब होता है, इसका काम हम लोग पहले करेंगे, ठीक है, यहाँ पे रिकरिंग वाला मत समझना। उसके बाद ब्रैकेट, उसके बाद ऑफ, उसके बाद डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, ठीक है। पहले विनक्यूलम या फिर बार कर लेते हैं। तो कितना हो रहा है सर, उनतीस तीस से माइनस करेंगे तो minus one, minus of minus one मतलब प्लस वन, तो अट्ठाईस आ जा रहा है सर। चौबीस माइनस अट्ठाईस मतलब माइनस फोर, तो तेईस प्लस फोर हो जाएगा, तो तेईस फोर कितना हो जाएगा सर, सत्ताईस, सत्ताईस बाईस से सत्ताईस हटाएंगे तो कितना हो जाएगा sir, minus five. Option number two is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। What will be the number of diagonals in a regular polygon of 26 sides? अब सर देखो एक चीज़ क्या बोला गया है कि नंबर ऑफ पॉलीगॉन निकालना है, ठीक है, नंबर ऑफ डायगोनल्स निकालना है। सर इसका फॉर्मूला क्या होता है, n square minus three n बटा टू। देख लेते हैं आंसर कितना आता है सर, छब्बीस का स्क्वायर माइनस थ्री इंटू छब्बीस डिवाइडेड बाई टू, तो छब्बीस हटा लिए तो छब्बीस माइनस तीस तीन बाई दो, तो कितना हो रहा है सर, इधर हो रहा है छब्बीस और इधर हो रहा है तेईस, तो तेईस को छब्बीस से गुना करें तो छः तीन अठारह, इधर हो रहा है तीन दो छः कम सात, इधर छः दो बारह बावन, ठीक है, तो five ninety eight divided by two, तो दो दो चार, दो नौ अठारह, दो नौ अठारह, टू नाइन्टी नाइन, तो number of diagonals two ninety nine आ गया। अब आपको लग रहा होगा सर क्या क्या बोल दिया आप कि छब्बीस साइड है, मतलब अगर कोई साइड हो रहा है मतलब कितना पॉइंट हो रहा है सर, इतना इतना करके सर टोटल पॉइंट हो रहा है। अब एक साइड बनाने के लिए कितना पॉइंट्स लगता है, छब्बीस साइड के लिए कितना है आपके पास पॉइंट्स सर, छब्बीस पॉइंट ही होगा सर। देखो मतलब या फिर वर्टेक्स ही होगा, चार अगर ये स्क्वायर है या फिर रेक्टेंगल है तो चार वर्टेक्स लगता है चार साइड्स के लिए। इसी तरह क्योंकि ये क्लोज है इसीलिए छब्बीस वर्टेक्स लग रहा है। समझने की कोशिश करो, मज़े से समझेंगे और जल्दी जल्दी समझ लेंगे, ठीक है।
छब्बीस वर्टेक्स लग रहा है। अब डायगोनल बनाना होगा तो कितना पॉइंट लगेगा सर? दो पॉइंट लगेगा। तो छब्बीस में से हम लोग दो पिकअप करते हैं, तो छब्बीस में से दो कलेक्ट करेंगे मतलब ग्रुप बनाएंगे तो ट्वेंटी सिक्स सी टू। लेकिन इसमें क्या आपका दो पॉइंट लेके आपका साइड्स भी होता है? हाँ सर, तो साइड्स ज़्यादा काउंट हो गया, हाँ सर, ट्वेंटी सिक्स माइनस कर देते हैं। तो ट्वेंटी सिक्स सी टू मतलब क्या हो जाएगा sir, twenty six into twenty five divided by two into one होता है माइनस ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ से ट्वेंटी सिक्स कॉमन ले लेंगे तो कितना आ जाएगा सर, पच्चीस माइनस एक, पच्चीस माइनस दो, तो मतलब तेईस डिवाइडेड बाई दो, तो कितना हो रहा है दो तेरह छब्बीस, तो तेरह तीन उनचालीस नौ कैरी फॉरवर्ड चार, सॉरी थ्री, तेरह दो छब्बीस तीन उनतीस, तो two ninety nine is the correct answer, option number three. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। What will be the amount of sixteen forty rupees in six year at seven point five percent annual rate of interest? अब देखो सोलह सौ चालीस रुपये इसका छः साल के लिए सात दशमलव पाँच के औसत से कितना प्रतिशत इंटरेस्ट होगा, डिवाइडेड बाई हंड्रेड, खत्म कहानी, P R T by hundred. तो सेवन पॉइंट फाइव के लिए दशमलव के लिए ये पॉइंट हटा दो, तो नीचे सौ ही रख दो। क्या सर गुना करना इजी हो जाएगा? नहीं, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चार सौ, तो चार से काटो, चार चौके सोलह, चार एकम चार, तो छः तीन अठारह, अठारह एकम अठारह, कैरी फॉरवर्ड वन, अठारह चार कितना होता है, सेवेंटी टू एकम seventy three, seven thirty eight is the correct answer, option number three is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Deepa deposits a sum of six two five zero in a bank which becomes seven eight four zero at annual compound rate of interest in two years. What is the rate of interest? क्या हो जाएगा सर? सर बासठ सौ पचास से सेवन एट फोर जीरो हुआ, ठीक है सर, ये सेवन एट फोर जीरो अमाउंट है, इक्वल्स टू पी मतलब six two five zero into one plus R by hundred whole to the power N. कितना साल के लिए सर? दो साल के लिए दिया हुआ है ना, compound rate of interest two year, तो होल स्क्वायर कर लो। तो सर यहाँ से डिवाइड करो seven eight four zero divide by six twenty five equals to one plus R by hundred. क्या आपको मालूम है सेवन एट्टी फोर किसका होल स्क्वायर है? हाँ सर मालूम है। क्यों? क्योंकि तीस के पास होता है तो अट्ठाईस का हो जाएगा, तीस का मतलब नौ सौ और अट्ठाईस का स्क्वायर मतलब आठ आठ चौंसठ, सिक्सटी फोर, दो दो चार, इधर आठ दो सोलह, सोलह दो बत्तीस, तो देखो सर थ्री एट्टी फोर हो गया, सेवन एट्टी फोर हो गया। तो सर ये हो रहा है अट्ठाईस, ये हो रहा है पच्चीस, पच्चीस सॉरी पच्चीस बोल रहे, तो इसका होल स्क्वायर, तो होल स्क्वायर का रूट उठ गया, स्क्वायर उठ गया, तो one plus R by hundred. तो यहाँ से कितना मिल जा रहा है, आर बराबर, आर बराबर आ रहा है आपका अट्ठाईस मतलब पच्चीस बता तीन बाई पच्चीस, ऊपर चल जा रहा है सौ, तो पच्चीस चार सौ, चार तीन बारह प्रतिशत के औसत से। तो option number one is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
What will be the product of eight K G पच्चीस ग्राम एंड ट्वेंटी फाइव। अब सर ये दूसरा वाला जो 25 दिया हुआ है, क्या आपको बोला गया है कि ये 25 क्या है? नहीं सर, नहीं बोला गया है। तो देख लेते हैं ये क्या करना पड़ेगा। सर आठ के जी पच्चीस ग्राम मतलब आठ पच्चीस ऐसा लिखो, ठीक है, ये के जी है, ये पच्चीस ग्राम है, तो इसको पच्चीस से गुना करो, पच्चीस चार सौ होता है और आठ में दो सौ होता है, और पच्चीस से फिर से पच्चीस को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा सर, सिक्स ट्वेंटी फाइव इतना ग्राम। तो दो सौ के जी और छः सौ पच्चीस ग्राम मतलब दो सौ दशमलव six two five K G. Option number one is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। What will be the common fraction when zero point two three six ऊपर बार दिया हुआ है is expressed in its simplest form. इस बार का मतलब क्या होता है सर, zero point zero two three six, इस बार का मतलब होता है ये रिकरिंग डेसिमल है, मतलब three six three six three six ऐसा करते करते चल रहा है। इसको कन्वर्ट करने का तरीका क्या होता है सर, जीरो टू थ्री सिक्स जैसा है वैसा लिखो, जितने के ऊपर में बार नहीं है उसको माइनस करो, डिवाइडेड बाई जितने के ऊपर बार है उतना नौ, जितने के ऊपर बार नहीं है उतना ज़ीरो, ख़त्म कहानी। तो कितना हो रहा है sir, two thirty four divided by nine nine double zero. तो यहाँ से कुछ कट कट रहा है, हाँ सर देख लेते हैं, देखते हैं क्या, दो एकम दो, दो एकम दो, दो सात चौदह, इधर आ रहा है दो चार आठ, दो नौ अठारह, दो पाँच दस, फोर नाइन फाइव जीरो। तो सात दो नौ तीन से काट रहा है, इधर पाँच चार नौ हज़ार सर, तीन तीन नौ दस ग्यारह, तीन नौ सत्ताईस, तो इधर हो रहा है तीन एकम तीन, तीन छः अठारह, तीन पाँच पंद्रह, सोलह सौ पचास, तो इधर कितना हो रहा है बारह, तीन से कट रहा है, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तेरह तीन उनचालीस, तो तीन पाँच पंद्रह, तीन पाँच पंद्रह, पाँच सौ पचास, तो तेरह बटा पाँच सौ पचास, option number three is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। On selling a washing machine for rupees 689, Raju earns a profit of 6%. What was the cost price of the washing machine? अब देखो किसी के ऊपर, किसी के ऊपर अगर एक सिक्स परसेंट का प्रॉफिट लगाओगे मतलब एक सौ छः बटा सौ हो जाएगा, तो उससे आता है सिक्स एट्टी नाइन वैल्यू। तो ये एक्स बराबर कितना हो जाएगा sir, six eighty nine into hundred divided by one zero six. तो इधर दो पाँच दस, दो तीन छः, इधर हो रहा दो पाँच दस पचास। सर ये देख रहे हो आंसर में राउंड फिगर है, मतलब तिरपन से ये कटेगा, तो सिक्स एट्टी नाइन तिरपन से काटते हैं, तो तिरपन एकम तिरपन कितना हो रहा है तीन पाँच आठ, पाँच एकम छः, तो वन फिफ्टी नाइन, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ तेरह से आ रहा है, तो तेरह इंटू पाँच कितना हो रहा है तेरह पाँच पैंसठ, तो six fifty is the correct answer, option number three is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In a hostel there is a provision of sixty men to stay for thirty five days, sixty men thirty five days.
Ten days later fifteen men join the hostel for how long they can stay considering the same terms of use usage. देखो सर पंद्रह दिन, फिर पंद्रह मेन ज्वाइन किया दस दिन के बाद, अगर सिक्सटी मेन का दस दिन चल गया तो कितना मेन डे बचा हुआ है सर? साठ इंटू पच्चीस इतना मेन डे का मतलब यूसेज बचा हुआ है। अब पंद्रह ज्वाइन कर लिया मतलब सेवेंटी फाइव हो गया, कितना दिन के लिए रहेगा? एक पकड़ लेते हैं तो पच्चीस या पचहत्तर, तीन बीस सौ, तो बीस दिन के लिए बचा हुआ रहेगा काम या फिर usage. Option number one is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Which among the following is a rational number. अब सर ये रैशनल नंबर कैसे निकालते हैं? देखो cube root of four plus four, क्या ये रैशनल नंबर है? नहीं सर, इरेशनल नंबर होगा। तो रैशनल नंबर कैसे निकाले सर? रैशनल नंबर देखते हैं जिस जिस नंबर को हम लोग पी बाई क्यू के आकार में डिनोट कर सकते हैं and Q not equals to zero. तो यहाँ पे देखते हैं क्यूब रूट ऑफ एट मतलब टू, टू माइनस टू बराबर जीरो। तो ये जीरो को तो जीरो बाई जीरो फॉर्म में लिख सकते हैं या फिर जीरो बाई वन फॉर्म में लिख सकते हैं, सॉरी जीरो बाई टू फॉर्म में लिख सकते हैं जहाँ पे two not equals to zero. तो ये रैशनल नंबर है। तो option number two is the correct answer. ये देख के ही पता चल जाएगा आपको कौन सा वाला आपको रैशनल नंबर निकालना है या फिर कैसे आएगा। ठीक है सर, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If cos x equals to sin plus sin x equals to root two cos x, then the value of cot x. तो cos x से डिवाइड कर दो बोथ साइड, तो one plus sin x by cos x। अच्छा सर sin x से डिवाइड कर दो तो कितना आ रहा है sir? cot x plus one बराबर रूट टू कॉट एक्स। तो यहाँ से cot x क्या मिल जाएगा सर? सर यहाँ से cot x मिल जाएगा one by root two minus one. तो यहाँ से सर्ट्स को रिमूव करते हैं, ऊपर नीचे रूट टू प्लस वन से गुना करेंगे तो नीचे कितना आ जाएगा? टू माइनस वन बराबर वन। तो कॉट एक्स का वैल्यू कितना आ गया? रूट टू प्लस वन। ज़्यादा जटिल करने की जरूरत ही नहीं था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Fifteen into three minus nine ऐसा करके एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन दिया हुआ है। सर हमें क्या मालूम है sir? V B O D M A S होता है, vinculum bar of bracket, sorry ये ब्रैकेट है, ये bracket of division multiplication addition subtraction. ठीक है सर, तो चलिए एक काम करते हैं, इसमें ब्रैकेट का काम पहले कर लेते हैं। क्या दिया हुआ है सर? पाँच स्क्वायर बाई पाँच मतलब पाँच आएगा, डिवाइडेड बाई पाँच है, डिवाइडेड बाई एक बटा तीन है। ठीक है सर, इनटू या फिर प्लस टेन दिया हुआ है, तो नौ इंटू पाँच पहले आ जा रहा है। क्या ये गुना कर लेंगे? जी नहीं, गुना नहीं करना है, इसको डिवाइड करना है। ठीक है, तो सर कैसे हो जाएगा?
देखो सर पाँच बटा पाँच करेंगे तो कट जाएगा, तो ये वन आएगा, तो नौ into one divided by three मतलब कितना होगा सर, ऊपर गुना हो जाएगा तीन, तो नौ तीन सत्ताईस हो जा रहा है, पलट जाता है ना, तो सत्ताईस प्लस दस कितना हो रहा है सर, ये माइनस ऑफ ट्वेंटी सेवन है, तो minus twenty seven plus ten मतलब सर माइनस सेवनटीन, तो पंद्रह तिया पैंतालीस माइनस सेवनटीन कितना हो रहा है, सात से पाँच तीन आठ, एकम दो अट्ठाईस। Option number one is the correct answer. ठीक है सर, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If P equals to thirty six minus two into, इतना ऐसा बड़ा बड़ा सॉल्यूशन दिया हुआ है, यहाँ पे डिवीजन है, बाकी दिया हुआ है। सर हमें क्या मालूम है sir, BODMAS rule B O D M S, ठीक है, एक वी होता है, यहाँ पे बार नहीं है इसीलिए नहीं दे रहा हूँ, तो bracket of division multiplication addition subtraction, इसको बार बार क्वेश्चन के साथ लिखते रहो, याद आ जाएगा। तो बारह डिवाइडेड बाई चार, चार मतलब चार तीन बारह, तो तीन इंटू तीन मतलब तीन तीन नौ, इधर दो इंटू दो मतलब चार आ रहा है, तो बीस प्लस नौ माइनस चार, ठीक है, तो कितना हो रहा है सर, बीस प्लस नौ पच्चीस, तो पच्चीस आ रहा है, माइनस ऑफ टू इंटू पच्चीस मतलब माइनस फिफ्टी प्लस टेन, और इधर थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स और टेन टेन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सर, फोर्टी सिक्स माइनस फिफ्टी मतलब सर चार आ रहा है माइनस में। Option number three is the correct answer. Okay sir, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Leena can go her office through two ways. The first path is 5 kilometer long and the second path is 7 kilometer long. For some reason, she cannot take one path on two consecutive days. If she uses the first path on Monday, then how many kilometers she travel using the second path? अब कितने में सर, एक वीक में, ठीक है, एक वीक में अगर फर्स्ट दिन अगर उसने ले लिया फर्स्ट पाथ, सी टेक्स मतलब पाँच किलोमीटर वाला पाथ पहला दिन ले लिया पाँच किलोमीटर, और दूसरा पाथ है सात किलोमीटर, ये पाँच और सात, ये अगर पहला दिन ले लिया तो इसको ये वाला कौन सा दिन लेगा सर, दूसरा छोड़ के चौथा छोड़ के छठवा, तो तीन दिन लेगा, ठीक है, तो तीन दिन ले रहा है मतलब सात तीन इक्कीस किलोमीटर ये कवर कर रहा है ऑप्शन नंबर टू से या फिर दूसरे वे से। Option number one is the correct answer. क्या हमने सही किया? नहीं सर। एक काम देखिए सर, एक चीज़ सोचिए, Leena can go her office through two ways, तो सर गया और रिटर्न क्या नहीं आएगा? She can not take one path on two consecutive days. दूसरा दिन if she uses the first path on Monday then how many kilometre she travels using the second path. Sir जाने में ही तो सात किलोमीटर लग रहा है, तो आने में कितना, चौदह किलोमीटर, तो चौदह किलोमीटर का औसत से तीन दिन कितना लगेगा सर, चौदह तीन बयालीस किलोमीटर। ये गलती मत करना, देखिए सर इक्कीस भी आंसर था, ठीक है, मैं अगर रिटर्न आने का नहीं सोचता तो मार्क कर देता option number four, option number one mark कर देता, लेकिन ओरिजिनल आंसर कौन सा है sir, option number four is the correct answer. Okay sir, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
Find the LCM of half, two by five, four by seven, six by seventeen. तो half, two by five, four by seven, six by seventeen. अब सर एक चीज़ देखो सर, एलसीएम ऑफ फ्रैक्शन मतलब क्या होता है सर? अपर या फिर न्यूमरेटर का एलसीएम होता है, तो न्यूमरेटर का एलसीएम कितना हो जाएगा सर? बारह हो जाएगा। और डिनोमिनेटर का एचसीएफ होता है, डिनोमिनेटर का एचसीएफ कितना है सर? वन हो जाएगा। तो option number two is the correct answer, बारह। क्यों सर वन हुआ? देखो सत्रह का कोई फैक्टर नहीं होता, तो इसीलिए सबका एचसीएफ कितना हो जाएगा? वन ही हो जाएगा। ओके सर, आज यहीं तक रखते हैं। चलिए, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.